दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है परजापती निज में दोस्तो आज की टॉपिक बताने से पहले आपको बता दूँ कल 17 नौमबर था और कल के दिन मेरा बर्डे होता है इसलिए मैं वीडियो अप्लोड नहीं कर पाया था बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा था कि वीडियो अप्लोड करो तो दोस्तो उसके लिए आप लोगों से हाथ जोड कर माफी मांग रहा हूँ कि मैंने वीडियो नहीं अप्लोड कर पाया था लेकिन दोस्तो आप लोगों का प्यार मेरे साथ है मेरे को बहुत अच्छा लगता है आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में हैपी वर्डे विस्क कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज के टॉपिक पर आते हैं आप सभी लोगों ने घर में, कलब में लोगों को विस्की पीते हुए देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी वैसे को विस्की का मजा लेते हुए देखा है साय दोस्तो नहीं देखा होगा आपको जो स्क्रीन पर वैसा दिख रहा है इस वैसे की कीमत 9 करोड रुपे है आपको बता दें इवराज के लिए लोग 9 करोड रुपे देने तक को तयार है लेकिन उसके मालिक ने इस ओफर को ही ठुकरा दिया आखिर कौन है एवराज और क्यों हो रही उसकी इतनी मांग चलिए आपको इस वीडियो में पूरे डीटेल में बताते हैं कि आखिर 9 करोड रुपे लोग देने को क्यों राजी है आप से वी लोग वीडियो को लास तक देखते रही है लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सस्क्राइब बटन दिख रहा होगा उस पे क्लिक कर लें और साइट में बेल का आइकॉन दिख रहा होगा उस पे भी क्लिक कर लें और दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो को सेर भी कर दें दोस्तों आपको जो स्क्रीन पर भैसा दिख रहा है इस भैसे की कीमत है 9 करोड रुपए लेकिन उसके मालिक ने इस ओफर को भी ठुकरा दिया जी नहीं इतना भारी भरकम ओफर किसी जबरजस्ट कार के लिए नहीं बलकि एक इवराज के लिए है आपको बता दे मुर्रा परजाती का एक भैसा इवराज जिसे दुनिया का सबसे मैंगा भैसा माना जाता है हर्याना के किसान करंबीर सिंग के इस भैसे की सोहरत पूरे देश में फैल चुकी है और एक देश के इस जिस भी हिस्से में होने वाले पसु मिला में जाता है तुरंट छा जाता है दोस्तों आप लोगों के दिमाग में बस एक ही सवाल आ रहा होगा आखिर इस भैसे में क्या बात है कि इसके 9 करोड रुपे मिल रहा है आपको बता दें इवराज के इसपंप की जबरजस्त मांग है और देजभर के लोग अपने दुधारू भैसों के लिए इवराज के इसपंप की चाह में करंबीर के पास आते हैं दरसल लोग चाहते हैं कि इस बहतरीन भैसे की इसपंप से उनकी भैस भी बहतरीन नसल के बच्चे को जर्म दे इवराज की जबरजस्त सेहत का अंदाजा इसी बात से लगाय जा सकता है कि उसकी लंबाई 7 फिट और वजन करीब 1600 किलो है आपको बता दे करंबीर ने खुद बताया है कि इवराज से हर साल लगबग 45 लाक रुपे की कमाई करते हैं इसके इसपंप की हर डोज को 300 रुपे में बेच कर उन्हें भारी कमाई होती है हालकि इवराज को चुस्त और तंद्रुस्त रखने के लिए करंबीर उसके विसेश ख्याल रखते है और उसकी हर दिन की खुराग आपको हैरान कर देगी दोस्तो अगर किसी भैसे का 9 करोड रुपे मिल रहा है तो उसका खुराग भी उसी इसाब से होगा इवराज को हर दिन 100 सेब, 20 लीटर दूद और 15 किलो अनाज और ड्राइ फ्रूट्स खलाए जाते है साथ ही ठेंड के मौसम में उसे थोड़ी सराब भी दी जाती है जी हाँ दोस्तो आपने बिलकुल सही सुना ठेंड के समय में उसे सराब पिलाई जाती है जिससे कि उसका सरीर गरम रहे दोस्तो इतना ही नहीं, दिन में दो बार सरसो के तिल से इवराज की मालिस भी की जाती है साथ ही महीने में चार बार उसके सरीर के बालो को हटाये जाता है इवराज की देखभाल करने में दस लोग लगे रहते हैं इस भैसे का नाम इवराज रखने के पीछे एक कहानी है करंबीर बताते हैं कि जब इसका जन्म हुआ था तो उसके सितारे किरकेट के बीच बुलंद थे इसलिए इसका नाम इवराज रखा गया इतना ही नहीं उन्होंने इवराज के पिता भैसे का नाम योग राज रखा और उसकी मा का नाम गंगा इवराज और गंगा अभी तक करंबीर के पास हैं गंगा अभी हर दिन 20 लीटर दूद देती है जवरजस दूद देने वाली मुर्रा परजाती मुख्यता उत्री और मद्ध भारत में पाई जाती है इसे दच्छी डेसिया की सबसे ज़्यादा दूद देने वाली परजाती के तौर पर जाना जाता है इवराज इसी मुर्रा परजाती में आता है बहतरीन भैस की कमी के कारण ही डेरी फार्म के मालिक अपने दुधारू भैस के लिए इवराज जैसे बहतरीन भैस क्या इस्पम की तलास करते हैं तो आखिर क्यों करंबीर 9 करोड रुपे में भी इवराज को बेचने को तयार नहीं है तो इसका जवाब खुद करंबीर देते हैं और कहते हैं इवराज मेरे बेटे जैसा है जी हाँ दोस्तो करंबीर का मानना है कि मैं इवराज को अपने बेटे के जैसे रखता हूँ और आपको बता दो इवराज हर दिन अलग-अलग ब्रांट के विस्की पीता है जैसा कि आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा तो दोस्तो इस भैसे के लिए आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं दोस्तो जितना इस भैस के कीमत है इतना तो कीमत किसी कार का होता है और दोस्तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े और आपके लिए ऐसी ही वीडियो बना कर लाते रहें वीडियो को सेर भी कर दें ताकि सबी लोगों तक ए वीडियो पहुँच जाए मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ तब तक जै हिंज जै भारत दोस्तो आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही है देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें दोनों वीडियो काफी अच्छी है